नमस्कार, The Angle में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त की अहम खबरों के साथ मैं हूं नीतू शर्मा। सबसे पहले एक नजर इस वक्त की सुर्खियों पर। सुप्रीम कोर्ट से दिल्ली सरकार को बड़ा झटका, कहा एसीबी सर्विसेज और जांच आयोग पर केंद्र का अधिकार। भारत सरकार ने रक्षा के क्षेत्र में किया बड़ा फैसला, रूस के साथ सात लाख सैतालीस हजार एके राइफलों का करार, अमेठी में लगेगा प्लांट। प्रदेश में नहीं थम रहा स्वाइन फ्लू का कहर, वायरस से छह और लोगों की मौत, तीन हजार एक सौ बहत्तर मिले पॉजिटिव। और पहली से बारहवीं तक के पाठ्यक्रम की समीक्षा का काम तेज, शिक्षा विभाग ने बनाई कमेटियां, 20 फरवरी तक आएगी रिपोर्ट। दिल्ली सरकार बनाम उपराज्यपाल मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। हालांकि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सेवाओं का नियंत्रण किसके पास है, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के दो जजों की राय अलग-अलग रही। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय राजधानी में सेवाओं के नियंत्रण पर अपना खंडित फैसला बड़ी बेंच के पास भेज दिया। हालांकि दो सदस्यीय पीठ भ्रष्टाचार रोधी शाखा, राजस्व जांच आयोग और लोक अभियोजक की नियुक्ति के मुद्दे पर सहमत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की इस अधिसूचना को बरकरार रखा है कि दिल्ली सरकार का एसीबी भ्रष्टाचार के मामलों में उसके कर्मचारियों की जांच नहीं कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि केंद्र के पास जांच आयोग नियुक्त करने का अधिकार होगा। फैसले के तहत स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर की नियुक्ति का अधिकार दिल्ली सरकार के पास रहेगा। वहीं एंटी करप्शन ब्रांच केंद्र के अधीन रहेगी क्योंकि पुलिस केंद्र के पास है। रेवेन्यू पर एलजी की सहमति लेनी होगी। इलेक्ट्रिसिटी मामले में डायरेक्टर की नियुक्ति सीएम के पास होगी। बहत्तर हजार चार सौ असॉल्ट राइफलों की खरीद के लिए अमेरिका की एक कंपनी के साथ करार के बाद भारत सरकार ने रक्षा के क्षेत्र में एक और अहम फैसला लिया है। केंद्र सरकार ने रूस के साथ मिलकर करीब सात लाख सैतालीस हजार क्लाशिनकोव राइफलों के निर्माण के करार का फैसला किया है। इन राइफलों को बनाने के लिए प्लांट उत्तर प्रदेश के अमेठी में लगाया जाएगा। गौरतलब है कि यह समझौता रक्षा मंत्रालय के उस प्रस्ताव के तहत हो रहा है जिसमें मंत्रालय ने साढ़े छह लाख राइफलों की खरीद के लिए अभिरुचि पत्र मांगे थे। ये राइफलें पूरी तरह मेक इन India प्रोग्राम के तहत भारत में ही बनाई जाएंगी। इस करार में भारत सरकार की पॉलिसी के तहत ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के पास मेजॉरिटी शेयर पचास दशमलव पाँच फीसदी रहेगा, जबकि रूस के पास उनचास दशमलव पाँच फीसदी शेयर होंगे।
लोकसभा चुनाव के लिए महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के साथ गठजोड़ किए जाने की पैरवी करने के एक दिन बाद राकंपा नेता अजित पवार ने राज ठाकरे से मुलाकात की। राष्ट्रवादी Congress पार्टी सूत्रों ने बताया कि पवार ने मनसे अध्यक्ष ठाकरे के आवास पर उनसे मुलाकात की। उन्होंने बताया कि दोनों नेताओं के बीच करीब बैठक डेढ़ घंटा चली। पवार ने कहा कि वह भाजपा शिवसेना के बीच संभावित गठबंधन के खिलाफ लोकसभा चुनाव में मतों का विभाजन रोकने के लिए मनसे के साथ गठजोड़ के पक्षधर हैं। राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों में गुरुवार की सुबह बारिश और ठंड के साथ हुई। एनसीआर में सुबह से हो रही बारिश ने मौसम में ठंड बढ़ा दी है। राजधानी दिल्ली के तो कई इलाकों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। नोएडा में तो कई जगहों पर सुबह अंधेरे के साथ हुई धीमी और लगातार हो रही बारिश के चलते सड़कों पर वाहन चलाने में काफी मुश्किल हो रही है। कई जगहों पर अंधेरा इतना ज्यादा रहा कि वाहनों की लाइट जलाकर लोग ड्राइविंग करते दिखे। बारिश और कोहरे का असर रेल मार्ग पर भी दिखाई दिया। कोहरे के चलते कई ट्रेनों के लेट होने की भी खबर है। दिल्ली की ओर आने वाली 10 ट्रेनें देरी से चल रही हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi आज उत्तराखंड के दौरे पर रहेंगे। वे यहां रुद्रपुर के एफसीआई के सामने वाले मैदान में सहकारिता विभाग की कई परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। इसके साथ ही वह Bjp की विजयी शंखनाद रैली को भी संबोधित करेंगे। वह यहां 3,340 करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात देंगे। प्रधानमंत्री विमान के जरिए वाहिनी पीएसी रुद्रपुर में बने हेलीपैड पर पहुंचेंगे। यहां से पीएम रुद्रपुर के जनसभा स्थल पहुंचेंगे। इसके बाद वह सहकारिता विभाग की करीब 3,340 करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। नगर निगम के पार्षद अपने वार्ड में तीन तीन करोड़ रुपए के विकास कार्य करवा सकेंगे। यह राशि विधायकों को मिलने वाले सालाना बजट सवा दो करोड़ रुपए से पिचहत्तर लाख रुपए अधिक है। इसके लिए पार्षदों से बाकायदा विकास कार्यों के प्रस्ताव मांगे गए हैं। इसके लिए 270 करोड़ रुपए के बजट की आवश्यकता होगी। इससे पहले विकास कार्यों के लिए पार्षदों को मेयर निर्मल नाहटा ने 50 लाख रुपए और मेयर अशोक लाहोटी ने 1 करोड़ का प्रावधान किया था। मेयर लाटा के तीन तीन करोड़ रुपए के विकास कार्यों की घोषणा करने के बाद से निगम के ठेकेदार कार्य नहीं करने की चेतावनी दे रहे हैं। हेरिटेज सिटी कॉन्ट्रैक्ट सोसाइटी के अध्यक्ष रघुवीर शर्मा का कहना है कि निगम के सिविल ठेकेदारों के नवंबर 2017 से अब तक का 150 करोड़ रुपए का भुगतान नहीं हो पाया। मेयर विष्णु लाटा का कहना है कि शहर का गत चार वर्षों में विकास कार्य नहीं हुआ। पार्षदों ने अपने क्षेत्र के विकास कार्यों की फाइलें दी, लेकिन कुछ ही पार्षदों को बजट स्वीकृत हुआ था।
प्रदेश में जानलेवा स्वाइन फ्लू के मिशिगन वायरस का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। चिकित्सा विभाग की ओर से स्क्रीनिंग अभियान चलाने के बाद भी पॉजिटिव व मौत के मामले में ग्राफ में लगातार इजाफा हो रहा है। वायरस ने छह और लोगों की जान ले ली है। इनमें झुंझुनू में दो और Jaipur, चूरू, अलवर व चित्तौड़गढ़ में एक एक मौत शामिल है। प्रदेश में अब तक चौवालीस दिन में 119 लोगों की मौत हो चुकी है। इसी तरह से बासठ नए मामले मिलने पर पॉजिटिव का आंकड़ा तीन हजार एक सौ बहत्तर हो गया है। इधर एडीज एजिप्टाई मच्छर के काटने से डेंगू के राज्य में 110 केसेस मिल चुके हैं। सबसे ज्यादा Jaipur में, दूसरे नंबर पर कोटा व तीसरे नंबर पर जोधपुर जिला है। Rajastha University ने 2013 और 2018 में भर्ती आचार्य और सह आचार्य के प्रोबेशन दो साल से एक साल कर दिया है। इसमें वे शिक्षक शामिल होंगे जो पहले किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में सेवाएं दे रहे थे और वहां प्रोबेशन पूरा कर चुके थे। उनचालीस शिक्षकों को इसका लाभ मिलेगा। कुलपति ने आदेश जारी कर दिए। इस संबंध में यूनिवर्सिटी हैंडबुक में भी प्रोविजन था, जिसके आधार पर उन्हें लाभ दिया गया है। अब 2013 में भर्ती होने वाले शिक्षक जो दो साल का प्रोबेशन पूरा कर चुके हैं, उन्हें भी एक साल का प्रोबेशन मानकर इंक्रीमेंट मिलेगा। 2018 में नियुक्त सह आचार्यों पर भी आदेश लागू हो जाएगा। कुलपति प्रोफेसर आर के कोठारी के अनुसार रिफिक्सेशन होगा। देश भर की बिजली वितरण कंपनियों में सबसे कम बिजली कटौती में Jaipur डिस्कॉम ने पहला स्थान हासिल किया है। वहीं उपभोक्ताओं द्वारा ई पेमेंट में चौथे स्थान पर रहा। भारत सरकार के पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने बिजली कंपनियों की रेटिंग जारी की है। पीएफसी के ऊर्जा ऐप में हर महीने छह मापदंडों, लंबी शिकायतें, कटौती की औसत अवधि, पावर कट की संख्या, लंबित कनेक्शन, उपभोक्ता की ओर से किए गए ई पेमेंट तथा बिजली चोरी का फीसदी आंकड़ों के आधार पर रेटिंग दी जाती है। एमडी ए के गुप्ता ने बताया कि उपभोक्ता सेवाओं को बेहतर करने के लिए इंजीनियरों की टीम के साथ अच्छा काम करने की कोशिश की जा रही है। शिक्षा मंत्री गोविन्द सिंह डोटासरा ने प्रदेश भर के राजकीय विद्यालयों में समय परिवर्तन किए जाने की घोषणा की है। डोटासरा ने बताया कि राजकीय विद्यालयों में 1 अप्रैल से 30 सितंबर तक पहली पारी विद्यालयों का समय प्रातः साढ़े सात बजे से दोपहर एक बजे तक किया गया है। इन विद्यालयों का 1 अक्टूबर से 31 मार्च का समय प्रातः 10 बजे से सायं 4 बजे तक निर्धारित किया गया है। शिक्षा राज्य मंत्री ने बताया कि प्रदेश में दो पारी में चलने वाले राजकीय विद्यालयों का समय 1 अप्रैल से 30 सितंबर तक प्रातः 7 बजे से शाम 6 बजे तक का रखा गया है। भाजपा सरकार में लागू किए गए पहली से बारहवीं तक के पाठ्यक्रम की समीक्षा का काम तेज हो गया है। शिक्षा विभाग ने इसके लिए दो अलग-अलग कमेटियों का गठन कर दिया। कमेटियों को 20 फरवरी तक रिपोर्ट देने के निर्देश दिए गए हैं। प्रदेश में सरकार बदलते ही शिक्षा राज्य मंत्री गोविन्द सिंह डोटासरा ने सिलेबस की समीक्षा की घोषणा की थी। इस घोषणा को अमली जामा पहनाते हुए डोटासरा ने समीक्षा के लिए गठित कमेटियों में विषय विशेषज्ञों एवं शिक्षाविदों को शामिल किया है।
शिक्षा राज्य मंत्री डोटासरा ने बताया कि कक्षा एक से आठ तक वर्तमान में संचालित समस्त पाठ्य पुस्तकों की समीक्षा के लिए गठित कमेटी में पूर्व कुलपति आई वी त्रिवेदी को समन्वयक बनाया गया है। इस बुलेटिन में ये थी अभी तक की अहम खबरें। बने रहिए The Angle के साथ। नमस्कार।